दुनिया भर में अपने स्टैंड अप कॉमेडी के लिए प्रख्यात कॉमेडियन रसल पीटर को कौन नहीं जानता। स्टैंड अप कॉमेडी के माध्यम से उन्होंने दुनिया भर में वाहवाही बटोरी है। पिछले कुछ वर्षों से अब ये स्टैंड अप कॉमेडी वाला फॉर्मूला अपने देश में देखने को मिल रहा है और अब देश का सबसे पॉपुलर शो चलाने वाले Kapil Sharma भी इससे अछूते नहीं रहेंगे। हालांकि वो पहले स्टैंड अप कॉमेडी कर चुके हैं, लेकिन अब ये बड़े स्तर पर शुरू करने वाले हैं। छोटे पर्दे पर the Kapil Sharma show से रंग जमाने वाले जाने माने कॉमेडियन Kapil Sharma अब डिजिटल डेब्यू करने जा रहे हैं। कपिल का डिजिटल डेब्यू NETFLIX पर आ रहे एक special stand up comedy show से होगा, जिसका नाम है I am not done yet. ये शो 28 जनवरी को NETFLIX पर स्ट्रीम किया जाएगा। बुधवार को कपिल ने शो के दो वीडियो शेयर किए। एक वीडियो में उनके स्टैंड अप एक्ट की झलक पेश की गई। इस वीडियो में कपिल सामने बैठी जनता को अपनी निजी जिंदगी के किस्से सुनाते हुए हंसी से लोटपोट कर रहे हैं। कपिल उस वाक्य को लेकर अपनी खिंचाई करते हैं जब उन्होंने एक ट्वीट किया था और उस पर खूब बवाल हुआ था। कपिल कहते हैं कि मैं मालदीव में 8-9 दिन रहा। जैसे ही मैं मालदीव पहुंचा मैंने कहा मुझे ऐसा रूम दो जिसमें इंटरनेट ना हो। उन्होंने पूछा आप शादी करके आए हो? मैंने कहा मैं ट्वीट करके आया हूं। मैं जितने दिन भी वहां रहा मेरा 9 लाख रुपया खर्चा हुआ। मेरी जिंदगी भर की पढ़ाई लिखाई में इतना खर्च नहीं हुआ जितना वो एक लाइन लिखकर मैंने करवा लिया। सीरियसली मैं Twitter पर केस करना चाहता हूं। किसी पॉलिटिशियन के ट्वीट के नीचे लिख देते थे मैनिपुलेटेड ट्वीट, मेरे ट्वीट के नीचे लिख देते ड्रंक ट्वीट जस्ट इग्नोर, मेरे पैसे बच जाते। लगभग 1.5 मिनट के वीडियो में कपिल इसी किस्से को मजेदार ढंग से सुनाते हैं। कपिल ने इस वीडियो के साथ लिखा, NETFLIX को मत बताइए कि मैंने फुटेज लीक कर दिया है। इससे पहले कपिल शो का प्रोमो वीडियो शेयर किया गया था जिसमें वो शो के बारे में मजाकिया अंदाज में बता रहे थे। कपिल ने बताया कि शो NETFLIX पर 28 जनवरी को स्ट्रीम किया जा रहा है। Kapil Sharma के इस शो की घोषणा पिछले साल हुई थी और कपिल ने सोशल मीडिया के जरिए शो के आने की सूचना दी थी। तब कयास लगाए जा रहे थे कि कहीं यह भी the Kapil Sharma show जैसा शो तो नहीं है, लेकिन ऐसा है नहीं। बाकी इंतजार कीजिए 28 जनवरी का, जब Kapil Sharma इस शो के साथ NETFLIX पर उपस्थित होंगे। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।